Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए एक नया वीडियो। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो है आपका भिंडी की सब्जी से। जी हाँ दोस्तों, आप हावड़ा और अगर आसनसोल सेंटर में अगर आपका जो है आरपीएफ ट्रेड टेस्ट चल रहा है तो वहाँ पर जो सबसे कॉमन सब्जेक्ट है, यानी कि जो सबसे ज़्यादा पूछे जा रही सब्जी का नाम, वो है भिंडी कैसे बनाना है आपको। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे भिंडी कैसे काटना है, कैसे इसको धोना है, कैसे इसको बनाना है प्रॉपर तरीके से, क्योंकि आपको पता है स्टेप एक भी अगर आप मिस करते हैं तो वहाँ से आप बाहर हो जाते हैं। काफ़ी कम लोग ऐसे बच्चे हैं जो इस एग्ज़ाम में पास हो रहे हैं, यानी 400-300 लोगों में से मात्र 6 से 7 स्टूडेंट पास होते हैं। तो वो स्टूडेंट इसलिए पास होते हैं दोस्तों क्योंकि वो स्टेप्स को फॉलो करते हैं, और जो स्टूडेंट स्टेप वाइज नहीं काम करता उसे सीधा बाहर कर दिया जाता है। लोगों के मन में यही चीज़ रहती है कि सर इतनी बड़ी मात्रा में हमने सब कुछ सेम सेम किया, बट हमें जो है फेल कर दिया जाता है और सामने वाले को जो है पास कर दिया जाता है। ऐसा क्या हमें और उसमें डिफरेंस है? तो डिफरेंस दोस्तों बस यही है कि आपने जो है स्टेप वाइज काम नहीं किया और जो सामने वाला है यानी जो स्टूडेंट्स पास होता है उसने जो है स्टेप वाइज फॉलो किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और इस वीडियो में जानते हैं आज क्या क्या है आपके लिए। तो दोस्तों स्मार्ट करने को देखिए, तैयारी करने का जो समय है वो 10 मिनट है, बनाने का समय 15 मिनट, लगभग 100 कैलोरी जो है हर सर्विंग के लिए है, यानी कि 15 मिनट आपका जो है बन जाएगा भिंडी एकदम अच्छे से लिए। अब हम बताएंगे आपको 4 लोगों के लिए बनाने के लिए। जी हाँ दोस्तों, वहाँ पे आपको जितने लोगों के लिए बनाने के कहा जाएगा, जैसे 5 लोग, 6 लोग या 2 लोग, तो उस हिसाब से आपको बनाना होगा पहले। तो फिलहाल तो हमने 4 लोगों के लिए बनाना आपको बता रहे हैं कि आपको पहले सामग्री क्या क्या चाहिए वो देख लीजिए। 400 ग्राम भिंडी होना चाहिए, एक छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच अजवाइन लीजिए, 2-3 चुटकी हींग, आधा चम्मच जो है पीसी हल्दी, एक छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1.5 चम्मच पीसा धनिया, आधा चम्मच अमचूर यानी खटाई जो आप दाल में डालते हैं वो, और 2 बड़ा चम्मच तेल। तो ये हो गए आपके प्रोडक्ट, यानी कि जो जो आपको लगने वाले हैं, जो जो सामान आपको सामग्री लगने वाली है, ये उसकी लिस्ट हो गई। अब अब देखिए क्या है, ये रही आपके सामने भिंडी, देख सकते हैं कितनी ताज़ी भिंडी है। और इसे क्या है, इसको अच्छे से इसको देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है भिंडी को धोकर अच्छे से किचन पेपर से उसका पानी पोंछ ले। तो आपको पता है किचन पेपर एक मिलता है, आप उसे पानी पोंछ सकते हैं। अगर नहीं पोंछ पा रहे हैं, वहाँ पे अगर अवेलेबल नहीं है तो भी आप पानी को अच्छे से धो लीजिए, क्योंकि वहाँ पे जो स्टेप्स को बहुत देखा जाता है कि आपने बस भिंडी आपको दिया और आपने काट के कटवा कर जो है काट के रख दिया, उसके बाद आपने इसका स्टार्ट कर दिया भाजी बनाना, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। पहले भिंडी को आप अच्छी तरह से धो लीजिए, उनसे कहिए कि सर इसका पोंछने के लिए है अगर पेपर किचन, तो क्या है इससे आपका जो है नॉलेज मालूम पड़ता है सामने वाले को। भले वहाँ पे आपके पास जो है किचन पेपर अवेलेबल ना हो, बट ये सामने वाले को पता चल जाएगा कि ये स्टूडेंट जो है पूरा स्टेप बाय स्टेप सब कुछ जानता है। अब भिंडी के किनारे को हटा दें और इसे लगभग आधा इंच के टुकड़ों में काट लीजिए। जानते ही आपको बताने की कोई आवश्यकता नहीं है, बट मेरा काम है आपको मैं पूरा स्टेप से बताऊं। तो आपको पता है कि जो भिंडी है तो उस भिंडी को आपको क्या करना है दोस्तों, उसका जो किनारा होता है यानी कि भिंडी का जो शेप होता है कुछ इस प्रकार होता है, तो ये जो किनारा होता है यहाँ से आप कट कर लीजिए। उसके बाद देखिए आधा इंच के टुकड़े में इस प्रकार आपको जो है स्क्रीन पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे इसी प्रकार आपको जो है काटना है भिंडी को। तो इस प्रकार जब आप बारीक बारीक काट लेंगे भिंडी को, उसके बाद जो है आप क्या करना है, आपको कहाड़ी जो कढ़ाई होता है हमारा उसके माध्यम पे आँच में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लें। जब तेल गरम हो जाए तो इसमें जीरा डालें और कुछ सेकंड्स के लिए इसमें भुनें और अजवाइन फिर हींग डालें कुछ सेकंड्स के लिए, फिर इसको और चलाएं। इसमें हल्दी डाल दें, फिर कटी भिंडी के टुकड़े डालें, सभी सामग्री को अच्छे से मिलाएं और इसे दो मिनट तक भुनें। यानी कि सारी चीज़ें जब आप इसमें डाल देते हैं फिर इसे तेल में, इसके बाद इसको दो तीन मिनट जो है इसको भूनते रहिए जब वो थोड़ा हल्का हल्का लाल होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो फोटो है, यहाँ पे देखिए किस प्रकार जो है इसमें मिक्स हुआ है। इसे देखने में इसकी सुंदरता आ जाती है कि हाँ आपकी जो भिंडी की सब्जी है वो वाकई बहुत अच्छी तैयार हो रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बाद क्या करना है, भिंडी की सब्जी। अब भिंडी में नमक डालें, इसे अच्छे से मिलाएं और ढककर भिंडी के गलने तक पकने का इंतजार करें। जाहिर सी बात है जब आपने पूरी अच्छी तरह से मिला लिया भिंडी को तो उसके बाद एक ढक्कन डाल दीजिए, पाँच दस मिनट का वेट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट लीजिए क्योंकि भिंडी बहुत जल्दी पक जाएगी उसके भाप से ही, तो वो जो है अच्छे से पक जाएगी। उसके बाद क्या करना है, तो इसमें अमचूर पाउडर डालकर सब्जी को दो मिनट के लिए भूनें। जो आपने मैंने आपको सामग्री बताई थी अचार का जो अमचूर है, अगर वहाँ पे मिल रहा है तो ही दोस्तों, क्योंकि मैं सारी चीज़ें जो आपको बता रहा हूँ वो सिस्टमेटिक होती है, ये पूरा एक रेसिपी होती है, तो ये वहाँ पर आपके पास अवेलेबल है कि नहीं खटाई वटाई, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर है तो ये चीज़ आप करिए। उसके बाद जो है आपकी भिंडी जो है परोसने के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं प्लेट में किस प्रकार मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। देखिए जो परोसने का तरीका है वो देख लीजिए पहले किस प्रकार जो इसे रखा गया एकदम सफाई के साथ। उसके बाद आप किचन को पहले साफ़ कर लीजिए। सबसे पहले आप देख लीजिए कि किचन में आपके पास जो गंदगी है वो हटा लीजिए, वहाँ पे जो भी सब्जी काटे हैं उसका जो गंदगी होगा, तो ये सब चीज़ें आप साफ़ ऑफ कर लेंगे तो वहाँ से एक एग्जामिनर आएगा जो कांस्टेबल जो है वो बताएगा, जो आपके पीछे खड़ा होता है कि सर इनकी सब्जी तैयार हो गई है, आप आके टेस्ट कर लीजिए। तो एक चम्मच लेंगे, वो आपकी भिंडी को टेस्ट करेंगे और रोटी के टुकड़े के साथ खा सकते हैं। तो इस प्रकार जो है आपकी सब्जी को टेस्ट किया जाएगा और वाकई अगर टेस्टी दोस्तों आप इस स्टेप से जो फॉलो करते हैं तो आपकी भिंडी में कोई भी कमी नहीं रहेगी और आपका जो है सिलेक्शन पक्का है। तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन पाने के लिए भिंडी की सब्जी को कुछ इसी प्रकार बनाइएगा। हर आदमी की अपनी अपनी एक रेसिपी होती है, बट ये एक रेसिपी है जो बहुत ही अच्छे स्टूडेंट्स का है, जो लोग पास होते हैं, जो जहाँ से सीखते हैं, वही चीज़ हम आपके लिए लेकर आते हैं ताकि आप भी फॉलो कीजिए, क्योंकि जो जीतता है दोस्तों सिर्फ उसी का नाम याद रखा जाता है, जो फेल होता है लोग उसे भूल जाते हैं। तो यहाँ पर भी सेम वही चीज़ है दोस्तों, आपको बस भिंडी की सब्जी बनानी है, किस प्रकार बनानी है ये हम आपको बता सकते हैं, बाकी आपका काम है दोस्तों आप कितने अच्छी तरह से उसे ऑब्जर्व करते हैं। तो दोस्तों कुछ नुस्खे आपको मैं सुझाव दे देता हूँ कि पतली और हरी भिंडी कच्ची होती है, ये आसानी से जल्दी गल जाती है और स्वाद में ज़्यादा अच्छी होती है। तो आप भिंडी को देख सकते हैं, जब आप, आप मतलब दिया जाएगा आपको तो उसमें आप टो टो के मतलब अगर आपको चुनने का मौका मिलता है तो आप किस इस प्रकार आप चुन लीजिएगा। ध्यान रहे कि धोने के बाद भिंडी को साफ कपड़े से पोंछ ले ताकि ऐसा भिंडी चिपकती नहीं और ज़्यादा खिली खिली बनी रहती है। यानी कि दोस्तों जब आप भिंडी को धोते हैं उसके बाद, क्योंकि आपको पता है कि भिंडी में क्या है, लसरपन होता है, यानी चिपकने वाला जो है पदार्थ होता है वो चिपकता है, तो इसको अच्छे से धो लीजिएगा ताकि वो ऐसा चिपकेगा नहीं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज के इस वीडियो में आपको भिंडी बनाने की पूरी रेसिपी जो है स्टेप बाय समझ में आ गई होगी। बट अगर अभी भी कुछ डाउट्स या आपकी कुछ क्वेरीज हैं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे अपनी कमेंट दीजिए, हम आपको उसका आंसर देंगे दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी नई अपडेट के साथ। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.